Ahmedabad से Mumbai के बीच में 160 के एमपीएच की तैयारी है। इस पूरे सेक्शन को 160 के एमपीएच के लिए तैयार किया जा रहा है। इसमें कई बदलाव किए गए हैं, जिसमें हम कह सकते हैं स्लीपर्स को पास-पास रखा गया है। इसके अलावा अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं ओएचई में भी बदलाव किया गया है, क्योंकि 160 के एमपीएच के लिए जो टेक्निकल रिक्वायरमेंट होती है वो अलग होती है। और यहाँ पर जो डब्लू बीम की fencing की गई है, डब्लू बीम की fencing की खासियत ये होती है कि इसमें जो जानवर हैं वो ट्रैक पर नहीं पहुँचेंगे। यानी एक बड़ा बदलाव हो रहा है railway की आवाजाही में, क्योंकि ज़्यादातर रूट्स पर अगर हम देखें तो रूट ओपन है, तो कहीं ना कहीं railway जो तैयारी कर रही है वो दिल्ली से Mumbai का जो रूट है उसको 160 के एमपीएच के लिए तैयार कर रही है। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो दिल्ली से कोलकाता के बीच में भी तैयारी चल रही है। लेकिन सबसे पहले जो रूट पूरी तरीके से एक लंबा रूट जो 160 के एमपीएच के लिए तैयार होगा वो Ahmedabad से Mumbai के बीच का है। और यहाँ पर जो वंदे भारत एक्सप्रेस चल रही हैं वो अपने पूरे पोटेंशियल पर चलेंगी, यानी 160 के एमपीएच की रफ्तार पर एक लंबे रूट पर चलेंगी। और यहाँ पर एक सामने से train आ रही है वो भी आप देख सकते हैं, क्योंकि इस समय की बात करें तो इस समय जो ट्रेडिशनल कोचेज हैं या ट्रेडिशनल ट्रेन्स हैं इनको पूरी तरीके से बदला जाना है, क्योंकि वंदे भारत का ज़माना है। और अभी की अगर हम बात करें तो बड़ी संख्या में वंदे भारत अलग-अलग जगहों पर चल रही हैं। और आने वाले दिनों की बात करें तो वंदे भारत स्लीपर train देश के ज़्यादातर इलाकों को जोड़ेंगी। वंदे भारत स्लीपर का भी काम हमने आपको दिखाया कि किस तरीके से बेंगलुरु में हो रहा है। पहले 10 train सेट जल्द ही हम कह सकते हैं टेस्टिंग के लिए, टेस्टिंग करने के बाद ट्रैक पर उतारे जाएंगे। तो यहाँ वही रूट हम आपको दिखा रहे हैं जिसको 160 के एमपीएच के लिए तैयार किया जा रहा है, यानी Ahmedabad से Mumbai का रास्ता।